Hello students, how are you? I hope you are fit and fine at your home and doing your homework regularly. Students, today we discuss uh, question answer chapter 7 social and political life civics. Six chapter के क्वेश्चन आंसर की वीडियो मैं आपके पास सेंड कर चुकी हूँ, जिसमें हमने रूरल एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में डिस्कस किया था। आज हम अर्बन एडमिनिस्ट्रेशन यानी कि जो शहरी प्रशासन है उससे रिलेटेड क्वेश्चन आंसर को यहाँ पर ध्यान से समझेंगे। ओके, फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, why did the children go to the Yasmin Khala house? जो शहर के अंदर बच्चे खेल रहे थे गली के अंदर, तो उनसे जो ट्यूबलाइट थी वो ब्रोक हो गई थी, टूट चुकी थी, तो कैसे बच्चे यस्मीन खाला एक म्यूनसिपल कमेटी के ऑफिस में काम करती थी, उसे कैसे सजेशन लेने के लिए गए थे? तो why children were playing in the street, गली में बच्चे खेल रहे थे। They broke the street light, उनसे ब्रोक जो स्ट्रीट लाइट थी वो टूट चुकी थी। They went to Yasmin Khala house to know, क्या जानने के लिए, व्हाट टू डू, क्या करें, for replacing that this street light, जो स्ट्रीट लाइट है उसको रिप्लेस करवाने के लिए कैसे क्या काम करें, इस सारी नॉलेज को पूछने के लिए, जानकारी को पूछने के लिए वो किसके पास गए थे? यस्मीन खाला के घर गए थे। List four ways in which the work of the municipal corporation affect the life of the city dwellers, यानी कि जो शहर के ड्वेलर्स हैं, तो यहाँ कुछ ऐसे तरीके बताने हैं जो म्युनिसिपल कमेटी के द्वारा काम किए जाते हैं, तो शहर के रहने वाले लोगों पर क्या इफेक्ट पड़ता है उसका। The work of the municipal corporation can affect the life of the city dwellers in following ways. कौन कौन से तरीके हैं? इट क्लीन द स्लम्स, जो म्युनिसिपल कमेटी कॉरपोरेशन है वो क्लीन करवाती है, जो गंदगी है, कूड़ा करकट के ढेर उनको साफ करवाती है। It supply the electricity to our homes, हमारे घरों तक इलेक्ट्रिसिटी की सप्लाई करवाती है। It's build hospital for the people, लोगों की स्वास्थ्य के लिए हॉस्पिटल बनवाए जा रहे हैं। Collect the garbage from the city, शहर से जो कूड़ा करकट है वो इकट्ठा करवाया जा रहा है। तो ये कुछ वर्क हैं जो म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के द्वारा शहर के व्यक्तियों के लिए फैसिलिटी देने के लिए की जाती हैं। वो इज़ द म्युनिसिपल काउंसलर, कौन होता है municipal councillor? Elected member of the municipal corporation is called municipal councillor. He is elected for five years, पाँच साल के लिए इलेक्ट किया जाता है। और जो इलेक्टेड मेंबर यानी चुना हुआ व्यक्ति होता है म्युनिसिपल कॉरपोरेशन का, उसको बोलते हैं म्युनिसिपल काउंसलर। अब जैसे एट प्रेजेंट हमारे इलेक्शन चल रहे हैं शहरों के अंदर म्युनिसिपल, जैसे सोनीपत म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के अंदर, तो म्युनिसिपल काउंसलर के लिए इलेक्शन हो रहे हैं। ओके, नेक्स्ट है हमारा, what did the Gangabai do and why. ये गंगाबाई लेडीज है जिसने अपने आसपास के एरिया की जो गंदगी है उसको साफ करवाने के लिए कैसे जो कुछ तरीके थे वो अपनाए थे। Garbage was laying in the neighbourhood of Gangabai, जो कूड़ा करकट है वो किसके आस पड़ोस में डाला जा रहा है? गंगाबाई के आसपास। People were suffering from the foul smell, तो जो गंदी स्मेल वहाँ से आती है कूड़ा करकट से, उसे दुखी है उसके आसपास के पड़ोसी। Gangabai decide to go municipal councillor, तो गंगाबाई ने डिसाइड किया कि वो किसके घर जाएँगे, म्यूनसिपल काउंसलर के घर जाएँगे। एंड विद their neighbours, अपने पड़ोसियों के साथ, so that this problem can be solve. तो इस प्रकार इस प्रॉब्लम है जो कूड़ा करकट वाली, इसका सॉल्यूशन करेंगे। She describe the poor situation, तो वो म्यूनसिपल काउंसलर के घर जाकर डिस्क्राइब करती है, बताती है जो पुअर सिचुएशन है उनकी, जो आसपास के एरिया की जो सिचुएशन उसके बारे में। ऑफ वार्ड टू हर, यानी कि उसके आसपास का जो एरिया यहाँ हर आएगा बेटा। And he promised to solve, और जो हिम, तो मतलब वो यहाँ हिम आया है काउंसलर के लिए, सारी जो म्यूनसिपल काउंसलर है उसको अपने वार्ड की सिचुएशन को बताती है, और जो म्यूनसिपल काउंसलर है वो प्रॉमिस करता है कि जल्दी से प्रॉब्लम इमीडिएटली प्रॉब्लम का जो सॉल्यूशन है वो जल्दी किया जाएगा। She also threatened, उसने उसको धमकाया टू म्यूनसिपल कमिश्नर है जो, that he is if this problem was not solve within two days, अगर इस प्रॉब्लम का दो दिन में सॉल्यूशन नहीं किया गया, then a number of womens of her ward, उसकी जो वार्ड की दूसरी औरतें हैं वो भी उसके साथ आएँगी और would protest against the municipal corporation, और किसके खिलाफ प्रोटेस्ट करेंगी, विरोध करेंगी कॉरपोरेशन के खिलाफ, in front of the commissioner office, जो कमिश्नर का ऑफिस है शहर के अंदर, उसके ऑफिस के सामने हम विरोध करेंगे। ओके स्टूडेंट्स, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, how does the municipal corporation earn the money to do this work. शहर के इन कामों को करने के लिए जो म्यूनसिपल कॉरपोरेशन है वो क्या, कहाँ से पैसा इकट्ठा करते हैं? म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के द्वारा जो अर्न किया जाता है मनी वो कहाँ से? Municipal corporation earn the money by collecting many types of the taxes, अलग अलग टैक्सेस को इकट्ठा करते हैं। टू do it work, शहर के कामों को करने के लिए it collect house tax, entertainment tax and other tax. तो इस प्रकार जो टैक्स है वो म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के द्वारा कलेक्ट किए जाते हैं। अब हम देखते हैं इस लेसन के अंदर फिलअप्स दिए गए हैं लेसन के बीच में, तो वो कैसे हैं। Okay, in a panchayat the elected member are called, panchayat का जो इलेक्टेड मेंबर होता है, सदस्य होता है, उसको क्या कहा जाता है? पंच कहा जाता है। सिटी is divide, शहर को किसमें डिवाइड किया जाता है? इन सेवरल वार्ड्स में, अलग अलग वार्ड बनाते हैं, वार्ड वन टू थ्री फोर five, इस प्रकार वार्ड में डिवाइड किया जाता है। किसको? शहर को। किसकी फैसिलिटी के लिए? एडमिनिस्ट्रेशन की, प्रशासन को चलाने के लिए। Municipal corporation, the elected member are called councillor. जो म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के इलेक्टेड मेंबर होते हैं उनको बोलते हैं हम काउंसलर। जो मेन हेड होता है वो मेयर होता है म्यूनसिपल कॉरपोरेशन का। Okay, group of the councillor deal with issues that affect जो काउंसलर का ग्रुप होते हैं, अलग अलग वार्ड के काउंसलर बनाए जाते हैं, तो वो अगर किसी आ, मामले के डील करते हैं तो उसका इफेक्ट है, प्रभाव है वो किस पर होता है, वो पूरी एंटायर सिटी पर, यानी कि जितना शहर है उस पर इसका इफेक्ट होता है। नेक्स्ट है election are held once every, तो इलेक्शन किए जाते हैं कितने साल बाद, पाँच साल बाद। For the panchayat as well as the municipality. Panchayat के जो इलेक्शन होते हैं वो भी फाइव ईयर के बाद होते हैं और म्यूनसिपलिटी से के जो इलेक्शन होते हैं वो भी फाइव ईयर्स के बाद होते हैं। While the councillor make a decision, जब काउंसलर के द्वारा एक डिसीजन लिया जाता है, administrative staff lead by the commissioner, किसकी मदद से, कमिश्नर के नेतृत्व में सभी काउंसलर के द्वारा जो डिसीजन लिए जाते हैं तो वो किस पर इम्प्लीमेंट किया जाता है, फिर उसको लागू किया जाता है। कोई भी डिसीजन लिया जाता है कमिश्नर और काउंसलर के द्वारा तो उसको इम्प्लीमेंट लागू किया जाता है, किसके द्वारा, कमिश्नर के द्वारा। ये थे हमारे फिलअप्स क्वेश्चन आंसर। वीडियो को ध्यान से सुनना है, दिसंबर एग्जाम की अच्छे से तैयारी करनी है। Okay students, thank you.